सु हलो दस्ते स्वागत आपका फिर से एक नई वीडियो में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे UPI ट्रांजेक्शन के बारे में हमारे पास बहुत से कमेंट आएं कि हमें UPI ट्रांजेक्शन के बारे में बताईए और इसकी लिमिट क्या है हम इसे कितनी वर यूज़ कर स क्योंकि आपको हमारे चैनल पर कोई भी फालतु बाते नहीं मिलेगी कोई भी लॉंग वीडियो नहीं मिलेगी एक दिन में एक लाक रुपए यूबिये कर सकते हैं एक चीज़ की पेमेंट कर ली एक दिन में आपकी लिमिट क्काश्चन ब nosו इसके बाद अपकी यह भी मान लीजे आपकी एक लाख पर लिमिट है एक दिन की और आप अपने यूपी आई आपने दस बार यूज कर लिया माल लीजिए आपने एक हजार पर 10 बार transaction कर लिए UPI से तो आपके transaction 10,000 पे होगी तो उसके बाद आप UPI नहीं कर सकते वो fail बताएगा आपके साथ ऐसा हुआ होगा कि आपने कई बार UPI किया होगा आप 12 UPI करते हैं तो fail हो जाती है वो इसी कारण हो जाती है कि आप 10 बार से जादा एक दिन में UPI यूज नहीं कर सकते भले ही आपकी limit एक लाख रुपे की क्यों ना हो अगर आपने दस दस जार पे दस बार कर लिए तो आपके एक लाख रुपे की limit भी पूरी हो जाएगी और आप 10 बार यूज भी कर लेंगे अगर आपको कोई बड़ा amount किसी को pay करना है तो आपको इस चीज का दिहां रखना है कि आपको छोटी payment जादा नहीं करनी है दस बार अगर आप छोटी payment यूज कर लेते हैं तो उसके बाद आप बड़ी payment नहीं कर पाएंगे आपका doubt जो है clear हो गया होगा अगर आपका कोई doubt है कोई question है तो आप मुझे comment कर सकते हैं मैं आपका reply जड़ दूँगा अगर वो comment genuine हुआ तो मैं उसका उपर वीडियो बनाकर ऐसे ही post करूँगा तो चलिए मिलते हैं next वीडियो में जे हिंदे